नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं विकेटूल चैनल बीजनुजी साथ दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे दोस्तों बीजनस आडिया मैं आपको जो बीजनस देने जा रहा हूं वो समझ लेजिए कि मार्केट यानि बजार से संबंधिद बीजनस है वो बजार में ही चलेगा ज्यादा तर और दोस्तों उससे आराम से आप 500-600 या 1000 रुपए तक कमा सकते हैं और उससे ज्यादा भी कमा सकते हैं ऐसा कोई जरूत वाली बात नहीं है तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता दें कि आप हमारे चैनल पर नहीं है तो चैनल लोग सस्क्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें तो दोस्तों चलिए हम वह को सुरू करके बताते हैं तो जैसे आपने थम्नेल पर मैंने दिखाया है दोस्तों वह ऐसा चीज है कि वह समझ लेजे कहीं भी मार्केट में सुब क्योंकि मैं एक बार जा रहा था अपने गाउं से थोड़ा बाहर तो हैवे पर वह ऐसे टाइम पर वह बीजनस चलता है न कि उसके आप चाहे तो मुह मांगा दाम ले सकते हैं और अराम से कमा सकते हैं उसमें दो हजार से लेकर पाज़ार रुपय तक कमा सकते हैं अगर उस बीजनस को आप हाईवे के बगल में हाईवे रोड के समीप करेंगे तब तो दोस्तों बीजनस क्या है हम आपको आगे बताते हैं तो दोस्तों आपको पता होगा कि आप अगर जहां भी रते हैं अगर गाउं में रते हैं तो वहां से थोड़ा समझ लिए कि 1500 किलोमेटर नहीं कर्था मिलता है रात में को जानकर है रात में लोग इतना ज्यादा कमा लेते इसे पूरी सब्जी या चावल अजय होते हैं आप कारोबार फैलाते है विलाके प्रत दिने का 50 रुपया बनना है आपका इन्वेस्ट जो पूजी लगाएंगे उसको छाट करके क्योंकि सबसे ज़्यादा कमाई हाइबे पर होता है एक पलेट अगर चाओल डालेंगे तो डेड़ सो रुपए कर पड़ेगा मैंने खुद खाया है भाई तभी मैं आपके साथ बता रहा हूँ तो दोस्तों यह जो बीजनस है न यह सबसे परफेक्ट बीजनस है और इसको अच्छी तरीके से करेंगे तो उसमें जरूर आपको सफलता मिलेगे तो बीजनस यह है कि आपको पूरी छोले या दाल-चावल हाईवे के बगल में अगर करेंगे तो ज्यादा फायदा मिलेगा यह सब खाने पीने वाले होटल समझ लिए धाबा तो धाबा का करवार आप करेंगे न तो समझ लिए बहुत आपको फायदा होगा और ज्यादा तरी हाइवे पर होगा यह नहीं होगा कि आपने कहीं बजार में लगा दिया दस लोग आते हैं यह ऐसे नहीं यह हाइवे पर करवार फैलता है और पूजी कोई ज्यादा लाग कर दिजीगा और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत